हेलो स्टुडेंट्स क्लास ओफ अचीवर्स में आपका स्वागत है और देखिए इस वीडियो में आज हम सोल करेंगे क्लास ओफ की एक्ससाज 8.1 का कोसर नमबर 2 इसमें बोलता है convert the following ratios to percentage तो यह जो हमें ratios दे रखे हैं इनको हमें percentage में change करना है first part लेते हैं इसमें देखिए दे रखा 3 is to 4 अब percentage में जब हमें change करना होगा तो देखिए 3 जो है कितना percent है 4 का इसका मतलब क्या होगा कि 3 कितना percent है 4 का और क्योंकि इसको percent में हमें change करना percent का मतलब होगा 100 में से तो इसलिए हम 100 से multiply करते हैं यहां पर फिर से बता रहा हूँ 3 कितना percent है 4 का तो 3 कितना percent है 4 का इसलिए 3 upon 4 आया और क्योंकि percent पूछ रखा है यहां पर तो percent का मतलब होता है 100 इसलिए 100 से multiply करा है 4 के table में 25 में 100 कट जाता है तो बचेगा 3 into 25 और इनको multiply करेंगे तो 75 आ जाएगा और जो यह 100 लगाए था इसकी वसी यहां पर percent आ जाता है ठीक है यह आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा अब यह second b part है 2 is to 3 तो अगर इसको करेंगे तो इसको कैसे करेंगे तो देखिए percentage जो आ जाएगी वाजाएगी भी 2 कितना percent है 3 का तो 2 upon 3 multiply by 100 क्योंकि यह direct divide नहीं होता था इसलिए पहले हम इनको आपस में multiply करेंगे तो 200 upon में 3 और देखिए आप divide करेंगे यहां पे तो मैं यहां नीचे आपको बता देता हूँ divide करके जैसे मैं 200 को divide करूँगा 3 से तो 3,6 जाए 18 क्योंकि 3,7 जा 21 जाद हो जाता है तो 3,6 जा 18 और 200 में से मतलब 20 में से 18 गया तो बचेगा 2 यह 0 आ गए यहां पे 3,6 जा 18 बचेगा फिर चे 2 तो इसको mix fraction में लिखेंगे यहां पे तो यह 66 जो है यहां पे आएगा और यह remainder जो हमारा 2 आ यह ऊपर और यह 3 नीचे और बाकी फिर से वही percent के लिए लग जाएगा इसमें तो इस तरह से होगा आपका यह पूरा question जो है किस योर question में doubt होगा तो comment box में लिख दिजेगा और अगर आपको पूरी एक्सेज के प्ले लिस्ट चीए तो प्ले लिस्ट आपको नीचे description में मिल जाएगी और बाकी बड़ी दिखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवा झाल